रातोंरात सिर से लेकर पैर तक शरीर की सारी बीमारियों को चाट जाएंगे ये छह दाने। खून बनाने की मशीन और एनर्जी का पावर हाउस है ये चमत्कारी दाने। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे दोस्तों, जिसको आप आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं। और दोस्तों ये खून बनाने की मशीन है जो आपके शरीर में खून बनाने की फैक्ट्री लगा देगा और आपको खून डोनेट करना पड़ेगा। आपको कभी खून की कमी नहीं होगी, खून की गंदगी दूर हो जाएगी और खून की गंदगी के कारण होने वाली सारी बीमारियां बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएंगी। आपका खून पतला हो जाएगा और यदि आपका खून पतला होगा तब आपको cholesterol और heart blockage जैसी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप इन cholesterol जैसी समस्याओं से बचे रहेंगे, आपका cholesterol लेवल बिल्कुल सही रहेगा, नसों की ब्लॉकेज खुल जाएगी, नसों में जो ब्लॉकेज थी वो दूर हो जाएगी और नसों में रक्त का प्रवाह प्रॉपर रूप से होगा, क्योंकि ये नुस्खा आपके ब्लड को पतला करने का काम भी करेगा। और दोस्तों आप heart attack जैसी इन dil ki bimariyon से बचे रहेंगे, ऐसा चमत्कारी नुस्खा है। और दोस्तों आपके शरीर की कमजोरी को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा, ऐसे कर देगा जैसे आपके शरीर में एनर्जी का पावर हाउस लग गया हो। और दोस्तों आज की इस वीडियो की जो मुख्य सामग्री है दोस्तों वो है kishmish. दोस्तों kishmish में फास्फोरस, कैल्शियम और पोटासियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में बहुत अधिक मदद करता है। न सिर्फ बच्चों के बल्कि बच्चों से लेकर बड़ों और बड़ों से लेकर बूढ़े तक कोई भी व्यक्ति इसको ले सकता है और उसको चमत्कारी फायदे इसके दिखाई देंगे। दोस्तों kishmish वजन घटाने में बेहद अधिक असरदार है। इसमें आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम और फाइबर जैसे गुण होते हैं जो आपका वजन तेजी से घटाने में आपकी मदद करते हैं। डाइजेशन सिस्टम को सही करके आपके पाचन तंत्र से जुड़ी सभी तरह की बीमारियों का इलाज करने की क्षमता इस kishmish के अंदर है। आपको इसका सेवन हर रोज करना चाहिए। दोस्तों यदि आप रात की भीगी हुई kishmish और सुबह उन kishmish को चबाकर खाएंगे और उसके पानी को भी पिएंगे तो इससे आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाती है। दोस्तों यदि आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी है तब भी आज का ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपका ब्लड प्रेशर बिल्कुल सही रहेगा। यदि आपका पाचन तंत्र कमजोर है और आपका पाचन से जुड़ा किसी भी तरह का रोग है, जैसे पेट में गैस, कब्ज या acidity, तो दोस्तों इससे सभी तरह की समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी, आपका पाचन मजबूत हो जाएगा। यदि आप अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं तब भी ये बहुत अधिक कारगर नुस्खा है। अपने शरीर की कमजोरी का इलाज करना चाहते हैं और शरीर को ताकतवर बनाना चाहते हैं तब भी दोस्तों ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों अब आप कहेंगे कि मैं पहले तो weight loss के बारे में बोल रहा था, अब बोल रहा हूं कि ये शरीर को ताकतवर बनाएगा, तो दोनों कैसे हो सकते हैं? दोस्तों इस नुस्खे की खासियत यही है, क्योंकि ये नुस्खा आपके वेट को बैलेंस करने का काम करता है। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत कम ऐसे नुस्खे हैं जो आपके वेट को बैलेंस करने का काम करेंगे और ये kishmish का नुस्खा आपके लिए यही काम करेगा। यदि आपका वजन कम है तो ये आपके वजन को इंक्रीज करेगा, जिससे कि आप ताकतवर बॉडी के मालिक बन जाएंगे। लेकिन यदि आपका वजन अधिक है तब ये आपके वजन को कम करने का काम करेगा, जिससे कि आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। यानी ये आपके वेट को बैलेंस करने का काम करता है। हड्डियों की कमजोरी के लिए दोस्तों, यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है या आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हैं, तब भी दोस्तों ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है और आपकी हड्डियों की कमजोरी को दूर करने का काम करता है। जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, इन सभी समस्याओं का कारगर इलाज है। आपकी इस समस्या का बिल्कुल जड़ से इलाज कर देता है। आपको कभी बुढ़ापा नहीं आने देता, आपके चेहरे की सुंदरता में चार चांद लगा देता है। और वैसे भी ये जो सभी समस्याएं होती हैं चेहरे से जुड़ी, चेहरे पर कील मुहासे होना, ये सभी समस्याएं खून की गंदगी के कारण होती हैं। और ये kishmish आपके शरीर के खून को साफ करने का काम करेगी, जिससे कि आपकी ये समस्याएं दूर हो जाएंगी और आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आपने ये नुस्खा बनाना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, रात को सोते समय kishmish लेकर उनको एक गिलास पानी या एक कटोरी पानी में भिगोकर रख देना है। जैसे कि ये हमने kishmish ली, 8 से 10 kishmish आप ले सकते हैं और इनको एक कटोरी पानी में हमने भिगोकर रख दिया, जैसे कि ये हमने आपके सामने रख दिया। दोस्तों, अब आपने सुबह करना क्या है, सुबह खाली पेट आपने इन kishmish को पानी से निकाल लेना है। ये kishmish फूल जाएंगी और आपने इस पानी को पी लेना है। दोस्तों, ये पानी बहुत अधिक चमत्कारी है, आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज इस पानी के पास है। आप इसको फेंकने की भूल नहीं करना। और दोस्तों, kishmish के अंदर जितने गुण होते हैं, यदि आप kishmish का भिगोकर सेवन करेंगे तो उसके गुण और भी अधिक बढ़ जाते हैं और भी अदर अधिक निखर कर सामने आते हैं और वो बहुत कारगर तरीके से काम करते हैं। अब आपने क्या करना है दोस्तों, इसके साथ में रात को 4 बादाम भी भिगो लेने हैं, जैसे कि ये हमने रात को बादाम भिगो लिए, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। अब आपने क्या करना है, सुबह जब आप उठे उस पानी को पी लें, उन kishmish को अलग कर लें और जो 4 kishmish बची आपने 6 kishmish दूध के लिए रख लेनी है, 4 kishmish आप ऐसे ही चबाकर खा जाएं। उसके बाद आपने इन बादाम को छील लेना है और कूट लेना है, जैसे कि हमने कूट लिए। अब आपने एक गिलास दूध लेना है, उसको एक बर्तन में डालना है, जैसे कि हम डाल रहे हैं। इसमें ही आपने उन कूटे हुए बादामों को और उन kishmish के 6 दानों को भी डाल देना है, जैसे कि ये हमने डाल दिए। अब आपने इसको दूध को आग पर उबलने के लिए रख देना है। आपने लो फ्लेम पर ही इनको उबालना है। और दोस्तों, आपने इस दूध को 3 उबाल देने हैं। अब आपने इसका सेवन सुबह खाली पेट करना है, यानी वो जो आपने kishmish वाला पानी पिया था उसके पीने के आधे घंटे के बाद आपने इस नुस्खे का सेवन करना है। और दोस्तों, ये नुस्खा आपने कुछ दिन लिया और आपके शरीर की सारी बीमारियां बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, इस नुस्खे का असर आपको पांचवें दिन से ही दिखना शुरू हो जाएगा, यानी आपने पांच दिन इस नुस्खे का सेवन किया और आपको कारगर परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। लेकिन आपने इसका सेवन लगातार इक्कीस दिन के लिए करना है और दोस्तों इक्कीस दिन में आपको चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे, आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस नुस्खे को अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि वो हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।